हेलो, Rajasthani Rekha ki Rasoi में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके साथ फिर से एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन भी दबा देना ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं।
आज हम kankoda की चटनी बनाएंगे, वो भी देसी स्टाइल में। आपके यहाँ पे कंकोड़ा को क्या बोलते हैं आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। तो यहाँ पे देखिए मैंने कंकोड़े लिए हैं, कंकोड़ों को मैंने अच्छे से धुल के साफ़ कर लिया और अब हम इनको चूल्हे में सेकेंगे। तो यहाँ पे सारे कंकोड़े ले लिए और इससे लगभग तीन से चार लोगों के लिए बन चटनी बन के तैयार हो जाएगी। तो आप जितने लोगों के लिए चटनी बना रहे हैं आप उस हिसाब से कंकोड़े ले लीजिए। और मैं इनको आज चूल्हे में भूनूंगी। अभी हम गाँव में हैं तो गाँव में देसी स्टाइल से ही ये चटनी बना के तैयार करेंगे। अगर आप गैस पे बनाना चाहते हैं तो आप इसे तवे पे भून सकते हैं या फिर आप किसी छलनी वगैरह पे डाल के इनको अच्छे से रोस्ट कर लीजिए। तो यहाँ पे देखिए मैंने चूल्हे में साइड में थोड़ी सी जगह बना ली है। इन सारे कंकोड़े हम यहाँ पे डाल देंगे और उसके बाद हम इसे राख, गरम राख और अंगारों से कवर कर देंगे जिससे कि अंदर से पक जाएंगे। अगर आप चाहें तो इनको स्टीम भी करके तैयार कर सकते हैं, लेकिन अगर देसी तरीके से बनाएंगे तो ये चटनी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो यहाँ पे देखिए जो अंगारे है वो भी हम डाल देंगे और साथ में जो गरम राख है उससे भी हम इनको कवर कर देंगे। कवर करने के बाद छः से सात मिनट के लिए हम इनको ऐसे ही छोड़ देंगे और ध्यान रखने कि कोई भी कंकोड़ा बिल्कुल भी बाहर नहीं होना चाहिए, अच्छे से कवर कर देना है ताकि वो अच्छे से अंदर तक पक जाए। और राख हम इसके ऊपर डालेंगे जिससे कि ये कंकोड़े बाहर से भी जलेंगे नहीं और अंदर से पूरी तरह से पक जाएंगे। और अगर आप इस तरह से कंकोड़ा को सेक के तैयार करेंगे ना तो वो अंदर तक पकेंगे और इनमें जो कड़वाहट है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। और फिर जो इसकी चटनी बन के तैयार होगी ना वो बहुत मज़ेदार बन के तैयार होगी। तो यहाँ पे देखिए मुझे इनको लगभग रखे हुए छः से सात मिनट हो गए हैं और अब मैं इनको चेक कर रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए थोड़े से ये कच्चे लग रहे हैं मुझे, तो मैं इनको फिर से दबा के तीन से चार मिनट के लिए और पकने दूंगी और इन्हें हमें फिर से राख से कवर कर देना है। और यहाँ पे मेरी दादी चेक कर रही है कि कंकोड़े पके हैं या नहीं, तो उनको कच्चे लग रहे हैं तो इनको मैंने फिर से कवर कर दिया और चार से पाँच मिनट के लिए इनको और पका लिया। तो चार से पाँच मिनट में कंकोड़े हमारे अच्छे से सिक के तैयार हो जाएंगे। और अब लगभग कंकोड़ों को पकते हुए लगभग दस मिनट हो गए, तो दस मिनट में हमारे कंकोड़े अच्छे से सिक के तैयार हो गए। तो हम क्या करेंगे, एक एक कंकोड़े को चिमटे से पकड़ के निकाल लेंगे। और ध्यान रखना है कि आपको इन्हें हाथ से नहीं निकालना है क्योंकि जो राख है वो अभी भी काफ़ी गर्म है, इसीलिए आपको चिमटे से ही निकालना है। तो इसी तरह से हमें सारे कंकोड़ों को एक प्लेट में निकाल के तैयार कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए मेरी दादी ने सारे कंकोड़े निकाल दिए हैं। मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था कि मेरे पैर की सर्जरी हुई है तो मैं अभी नीचे नहीं बैठती। तो ये चटनी मैं, मेरी दादी, मेरी मम्मी तीनों मिल के बना रहे हैं। तो आप भी इस चटनी की रेसिपी को लास्ट तक ज़रूर देखना। तो यहाँ पे देखिए सारे कंकोड़े निकाल लिए और इनमें जो राख है वो हम हटा लेंगे। तो आप इस तरह से एक बार थाली को अच्छे से चटका लीजिए, जिससे कि इनमें जो एक्स्ट्रा राख है वो निकल जाएगी और बाद में हम इनको धुल के भी तैयार करेंगे। अगर आप इनको डायरेक्ट धुलेंगे ना तो इनमें राख काफ़ी रहेगी और फिर धुलने में टाइम लगेगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने सारे कंकोड़ों में जो राख थी ऊपर की वो हटा दिए। उसके बाद हम इसमें एक से दो बार पानी डाल के अच्छे से धुल के साफ़ कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए कंकोड़े हमारे अच्छे से साफ़ हो गए और यहाँ पे मैंने लिया है सिलबट्टा। सिलबट्टे के ऊपर हम ये कंकोड़े डालेंगे और इसके जो आगे का नुकीला पार्ट होता है ना, उसे हमें हटा लेना है। तो इसी तरह से हमें सारे कंकोड़ों को साफ़ करके सिलबट्टे पे डाल देना है। आप चाहे तो इसे मिक्सी में भी पीस के तैयार कर सकते हैं, लेकिन जो सिलबट्टे पे जो चटनी बनती है ना, वो अलग ही बनती है। और अब ये चटनी मेरी मम्मी बना रही है तो सबसे पहले हमें एक एक कंकोड़े को अच्छे से तोड़ लेना है। कई कंकोड़े होते हैं जो कि अंदर से पके हुए होते हैं तो उनके हमें बीज हटा लेने हैं और इसका जो ऊपर वाला पार्ट है वो हम चटनी में यूज़ कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये कंकोड़ा पक्का हुआ है तो इसके मैंने बीज हटा दिए और बाद में इसी कंकोड़े को हमने फिर से इसमें डाल दिया। तो इसी तरह से हमें सारे कंकोड़ों को एक बार तोड़ लेना है और उसके बाद हम इसको अच्छे से पीस के तैयार करेंगे और इनको हमें दरदरा सा ही रखना है, ज़्यादा बारीक पेस्ट नहीं बनाना है। अगर आप इन्हें मिक्सी में बनाएँगे ना तो वो फिर इसका पेस्ट बन जाएगा। तो आप इसे किसी सिलबट्टे में या फिर वो जो हम अदरक वगैरह कूटते हैं ना उसमें भी आप कूट के तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम मैंने, मेरी मम्मी ने अच्छे से इनको दरदरा सा कूट के तैयार कर लिया है। और आप इस तरह से ये चटनी बनाएँगे ना, ये चटनी बहुत टेस्टी बन के तैयार होगी। और आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये चटनी की रेसिपी कैसी लगी। तो यहाँ पे देखिए जो कंकोड़े हैं उनको हमने अच्छे से दरदरा सा पीस के तैयार कर लिया। जो मोटे पार्ट है उनको हमें थोड़ा सा रगड़ के अच्छे से पीस के तैयार कर लेना है। तो यहाँ पे सारे कंकोड़ों को हमने पीस के तैयार कर लिया और अब हम इसमें डालेंगे लहसुन। लहसुन हमें इसमें पहले नहीं डालना है, लहसुन से इसमें चिकनाहट आ जाएगी और फिर जब हम इनको बांटेंगे ना तो ये अच्छे से बटेंगे नहीं। तो यहाँ पे मैंने लगभग 10 से 15 कली लहसुन के लिए लहसुन हम इसमें डाल देंगे और लहसुन को भी हमें दरदरा सा कूट के तैयार कर लेना है। और लहसुन कूटने के बाद हमें इसे फिर से अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए लहसुन हमारा अच्छे से कुट चुका है, तो इन्हें भी हम कंकोड़ू के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि कंकोड़ू में भी लहसुन का फ्लेवर अच्छे से आ जाए। और यहाँ पे लहसुन कंकोड़े हमारे अच्छे से मिक्स हो गए हैं तो उसके बाद हम इसमें मसाले डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला, आधा चम्मच हम इसमें भुना हुआ जीरा पाउडर डाल देंगे और साथ में आधे चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा नमक डाल देंगे। इससे ज़्यादा हमें इसमें कोई भी मसाले नहीं डालना है। नमक मिर्ची आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसमें हरी मिर्च भी साथ में डाल के उनको भी अच्छे से कूट के तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे मसाले डालने के बाद हमें इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है और ये हमारी चटनी बन के तैयार हो जाएगी। तो हम इनको एक, इसको एक कटोरी में निकाल के तैयार कर लेंगे। आप चाहे तो इस चटनी को सीधा ऐसे डायरेक्ट भी खा सकते हैं। मैं भी ऐसा सीधा डायरेक्ट ही इसे सर्व करूँगी। आप चाहे तो इसको तड़का लगा के भी तैयार कर सकते हैं। अगर आप तड़का लगा के चटनी बनाना चाहते हैं तो आप थोड़ा सा तेल गरम करके उसमें राई जीरा से तड़का लगा दीजिए और उसके बाद ये चटनी डाल के एक से दो मिनट के लिए भून लीजिए, जिससे कि इस चटनी की सेल्फ लाइफ भी बढ़ जाएगी और ये चटनी आप इसे स्टोर भी करके तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए चटनी को हमने अच्छे से पीस लिया और मैंने इसको एक कटोरी में भी निकाल के तैयार कर लिया है। और ये देखिए हमारी मज़ेदार सी kankoda की चटनी बनके तैयार हो गई है। इसमें बिल्कुल भी कड़वाहट नहीं है और बहुत ही मज़ेदार बनके तैयार हुई है। तो मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ।